हेलो दोस्तों दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपके लिए एक इम्पोर्टेंट टॉपिक लाए हैं जो कि है Dada Saheb Phalke award 2023 के विनर्स, और ये आपके अवार्ड्स एंड ऑनर सेक्शन में आपकी हेल्प करने वाला है। तो आप वीडियो को ज़रूर एंड तक देखते रहें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करें। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर भी ज़रूर करें चैनल को सपोर्ट करने के लिए। दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि हमने दादा साहब फाल्के के बारे में एक कंप्लीट वीडियो बनाई है, आप वो ज़रूर जाकर चेक करें। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे Dada Saheb Phalke award 2023 के विनर्स में बेस्ट फिल्म के अवार्ड के बारे में। तो साल 2023 के लिए बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला कश्मीर फाइल्स को, और ये जो कश्मीर फाइल्स फिल्म है ये एक कंट्रोवर्शियल फिल्म रही और ये फिल्म कश्मीरी पंडित्स के एक्सोडस पर बनी है और कश्मीरी पंडित्स पे हमने भी एक कंप्लीट वीडियो बनाई है, आप वो भी ज़रूर जाकर चेक करें। इसके बाद हम बात करेंगे best film of the year, तो ये अवार्ड मिला आर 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 फिल्म को। दोस्तों ये भी याद रखें इस फिल्म के सॉन्ग नाटू नाटू को गोल्डन ग्लोब का अवार्ड मिला और इस तरह इंडिया की पहली फिल्म बनी जिसको गोल्डन ग्लोब का अवार्ड मिला। इसके बाद हम बात करेंगे बेस्ट एक्टर की, तो दादा साहब बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला रणबीर कपूर को ब्रह्मास्त्र पार्ट वन शिवा फिल्म के लिए, यानी ब्रह्मास्त्र की फिल्म के लिए इसको बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला। इसके बाद हम बात करेंगे बेस्ट एक्ट्रेस के अवार्ड के बारे में, तो दादा साहब बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड मिला आलिया भट्ट को गंगूबाई कथिवाड़ी फिल्म के लिए। इसके बाद है क्रिटिक्स बेस्ट एक्टर, तो ये मिला वरुण धवन को बीडिया फिल्म के लिए। और इसके बाद है क्रिटिक्स बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला विद्या बालन को जलसा के लिए। नेक्स्ट हम बात करेंगे best actor in negative role, यानी जिसको हम विलन कहते हैं, तो ये जो अवार्ड मिला ये सलमान दुलकर को मिला चुप के लिए। और बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला आर बाल्की को चुप के लिए। इसके बाद बेस्ट बेस्ट सिनेमेटोग्राफर का अवार्ड मिला पी एस विनोद को विक्रम वेधा के लिए। इसके बाद है बेस्ट प्रॉमिसिंग एक्टर, तो ये मिला ऋषभ शेट्टी को कांतारा के लिए। और best actor in a supporting role मिला मनीष पॉल को जग जग जियो के लिए। नेक्स्ट बात हम करेंगे बेस्ट प्लेबैक सिंगर मेल के लिए, तो ये मिला सचित टंडन को माया मेनो फ्रॉम जर्सी के लिए। और उसके बाद हम बात करेंगे बेस्ट प्लेबैक सिंगर फीमेल के लिए मिला नीति मोहन को मेरी जान फ्रॉम गंगूबाई काठियावाड़ी के लिए। और उसके बाद है बेस्ट वेब सीरीज़ का अवार्ड मिला Rudra the edge of darkness को। और उसके बाद हम बात करेंगे मोस्ट वर्सटाइल एक्टर, ये अवार्ड मिला अनुपम खेर को द कश्मीर फाइल्स के लिए। उसके बाद है television series of the year का अवार्ड मिला अनुपमा को। और उसके बाद best actor in television series मिला जैन इमाम फॉर फा, फना के लिए। और उसके बाद है best actress in a television series का अवार्ड मिला तेजस्वी प्रकाश को नागिन के लिए। और इसके बाद हम बात करेंगे Dada Saheb Phalke international film festival award 2023 के outstanding contribution in the film industry, तो ये अवार्ड मिला रेखा को। इसके बाद Dada Saheb Phalke award international film festival award 2023 outstanding contribution in music industry, तो ये अवार्ड मिला हरि हरन को। और best actor in web series का अवार्ड मिला जिम सारा को रॉकेट बॉयज़ के लिए। दोस्तों जैसा हमने आपको पहले ही कहा कि हमने दादा साहब फाल्के के बारे में एक कंप्लीट वीडियो बनाई है उनकी लाइफ के बारे में, तो वो आप ज़रूर पढ़ें। और दादा साहब फाल्के अवार्ड्स की हिस्ट्री के बारे में उसमें हमने डिस्कस किया है। दोस्तों अगर हम दादा साहब फाल्के के बारे में बात करते हैं तो इनका असली नाम था दंदी राज गोविंद फाल्के और ये थर्टीएथ अप्रैल 1870 को त्र्यंबक महाराष्ट्र में पैदा हुए थे। दोस्तों ये भी आप ज़रूर याद रखें कि दादा साहब फाल्के को फादर ऑफ इंडियन सिनेमा भी कहा जाता है। इसके अलावा दादा साहब फाल्के अवार्ड्स को इस्टेब्लिश किया गया था 1969 में। इसके अलावा अगर आप और जानना चाहते हैं इन अवार्ड्स के बारे में तो आप अवार्ड्स एंड ऑनर्स की जो प्लेलिस्ट है वो ज़रूर चेक करें। दोस्तों साथ में यहाँ पर ये भी कहना चाहूँगा कि अगर आप इस PDF को डाउनलोड करना चाहते हैं तो PDF की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी एक वीडियो Dada Saheb Phalke awards 2023 के बारे में। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर ज़रूर करें। दोस्तों हम मिलेंगे आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।